If 8x plus 8y is equal to 64, what is the average of x and y? Question बहुत छोटा सा है, लेकिन ये ट्रीकी है, हमने इसको अब कैसे सॉल्ड करना है? हमसे पूचा गया है कि x और y की average बताएं तो सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि हमारे पास average का जो formula है वो क्या होता है? Average is equal to sum over n, ठीक है? Average is equal to sum over n, तो यहाँ पे जिसकी average मालूम करनी होती है, उसका sum और जितनी वो values होती है, उसको n, मतलब उसको डिवाइड कर देते हैं Sum यहाँ पे क्यूंके x और y की हमने average मालूम करनी है, तो x प्लस y हम इनका sum ले लेंगे और n जो यह कितनी values है, x प्लस y यह 2 हैं, तो हम इसको 2 पे डिवाइड कर देंगे अब इसको हम solve करेंगे तो हमारे पास average आ जाएगी लेकिन हमारे पास x प्लस y की जो value है वो अभी available नहीं है तो हम क्या करेंगे, हम equation को solve करेंगे, इस equation को solve करेंगे और x और y की value को हम calculate करेंगे या मालूम कर लेंगे तो हमारे पास है 8x प्लस 8y is equal to 64 देखें, 8 यहां पर भी है, यहां पर भी है, तो 8 को हम ले लेते हैं, common x प्लस y is equal to 64 तो यहां पर देखें, 8 यहां पर multiply हो रहा है तो border part जाके क्या हो जाएगा, divide हो जाएगा तो x प्लस y is equal to 64 over 8 तो इसको हम क्या करेंगे, काट देंगे 8, तो x प्लस y हमारे पास कितना आ गया, 8 तो आप देखें, x प्लस y हमने x प्लस y की value calculate कर ली तो यहां पर हम क्या करेंगे, x प्लस y की value रखेंगे और इसको काट देंगे, तो हमारे पास जो answer आया, 4 प्लस